आज मैं आपको kitchen gardening का एक रिव्यू देने के लिए आया हूँ दोबारा से। पहले भी हमने रिव्यू किया था और आज ज़्यादा खुशी हो रही है कि काफ़ी ज़्यादा बड़े पौधे हो गए हमारे। ये देखें, एक जगह से शुरू होते हैं। माशाल्लाह से ये देखें कितने ज़्यादा ग्रीनरी ग्रीनरी हो गई है। इन पौध के ऊपर भी बड़े बड़े पौधे बनना शुरू हो गए हैं। और देखें हम, हमारा kitchen gardening कितना खूबसूरत लग रहा है। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे वेजिटेबल के पौधे मौजूद हैं। तो एक जगह से शुरू करते हैं, यहाँ से शुरू करते हैं। हमारे पास यहाँ पे है बंद गोभी। बंद गोभी के साथ ही है वो आइसबर्ग के पौधे लगे हुए हैं, वो आगे पास जाके देखते हैं जी, ये आइसबर्ग के हैं, ये वाले। आइसबर्ग मीन सलाद पत्ता ही होता है और ये बंद गोभी की तरह बंद हो जाता है, इसके सारे पत्ते बंद हो जाते हैं, इसको आइसबर्ग कहते हैं। और यहाँ पे ये देखें ब्रोकली, पहले हमने रिव्यू किया था अपने kitchen gardening का overview किया था, तो उसमें ये अभी छोटे छोटे थे। अब देखें माशाल्लाह कितने ज़्यादा और बड़े हो गए हैं, grow बैग के अंदर लगे हुए हैं। यहाँ पे grow बैग का बताता चलूँ कि बहुत ज़्यादा उस वीडियो में सवाल पूछा गया था grow बैग आप ख़रीद कहाँ से सकते हैं। grow बैग आप ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं, सर्च करें, दराज में भी बहुत ज़्यादा अवेलेबल है और भी लोग ऑनलाइन सेल कर रहे होते हैं, फेसबुक पे भी उन्होंने पेज बनाए हुए हैं, वो भी grow बैग सेल करते हैं। इनका जो रेट है मुख्तलिफ़ है, इसलिए मैं कह नहीं सकता कि इनका क्या रेट है। जो इन्होंने बताया था रेट ये गार्डनिंग क्लासेस वालों ने, तो ये जो बड़े साइज़ का ये वाला पॉट है, इस ये थ्री सेवेंटी का है, तीन सौ सत्तर रुपये का है, पाकिस्तानी तीन सौ सत्तर। और ये छोटा कोई पता नहीं दो सौ के करीब था या एक सौ अस्सी के करीब था। ये जो छोटे वाला यहाँ पे अठारह इंच वाला पड़ा हुआ है, और उससे छोटा बारह इंच वाला भी है। बारह इंच के अंदर ये ब्रोकली के पौधे लगे हुए हैं और फूल गोभी का भी पौधा ये हमें दिखाई दे रहा है। ये फूल गोभी हमारी लगी हुई जी। और टमाटो का पौधा फ्लावरिंग पे आ गया, ये इसके फ्लावर चेक करें। यहाँ पे भी हमारे पास ये फूल गोभी के पौधे हैं, ये सारे फूल गोभी हैं, ब्रोकली, ये सारा जो सेक्शन यहाँ पे लगा हुआ था इसमें बंद गोभी है, आइसबर्ग है, ब्रोकली है, फूल गोभी है, टमाटो के पौधे हैं और ये मेथी हमारी आ गई और उसके साथ पालक है जो grow बैग के अंदर लगा। grow बैग ये जो बड़े साइज़ के, इनके अंदर पत्तों वाली सब्जियां बहुत अच्छी चलती हैं। Garlic, onion, red radish, white radish, ये वाइट रेडिश है, नीचे बनी भी है, वो देखें।
वाइट रेडिश भी नीचे बढ़ना शुरू हो गई है। और यहाँ पे भी ब्रोकली के पौधे हैं, ये रेड रेडिश के पौधे हैं और ये फूल गोभी के हैं, वो भी रेड रेडिश है, नहीं ये शलजम है और उसके आगे बंद गोभी है। और यहाँ पे आ जाएँ, ये देखें कितना खूबसूरत रिज़ल्ट, ये हमारा गाजरों का रिज़ल्ट है, कैरेट। तो ये हमारी कैरेट आ गई, कैरेट के साथ ही हमारा आ गया कोरिएंडर, धनिया। धनिया देखें grow बैग के अंदर कितना ज़्यादा लगा हुआ है। इसको टू टाइम हार्वेस्ट कर चुके हैं, अभी इसको तीसरी दफ़ा हार्वेस्ट करेंगे, तोड़ेंगे तो फिर ये चौथी दफ़ा भी आने शुरू हो जाएंगे। इसके साथ ही ये पार्सले लगा हुआ है, पार्सले ये धनिया की फैमिली से है और इसके साथ ही ये है पालक। ये पालक को भी हम पहले हार्वेस्ट कर चुके हैं। अब देखें हार्वेस्ट के बाद कितने ज़्यादा बड़े साइज़ के पत्ते हो गए हैं। यहाँ पे बहुत अहम एक बात है कि पालक को बहुत ज़्यादा वो ब्लैक तेला और खाने वाले कीड़े आ जाते हैं, तो ये देखें कितना ज़्यादा उन्होंने पालक को खाया हुआ है। इसके ऊपर स्प्रे कर चुके हैं, अभी वो कीड़े मर चुके हैं, यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहे। अब ये पालक की बचत हो जाएगी। स्प्रे क्या की थी नोट कर लीजिएगा आप भी। नीम के पत्ते आपने बॉयल करने हैं, उसको हल्की आंच में बॉयल करें 10 मिनट तक और उसका जो रस निकलेगा, वो जो पानी होगा वो आपने डेढ़ लीटर बोतल के अंदर डालना है। उसके अंदर हाफ टी स्पून हल्दी का आपने इस्तेमाल करना है और उसके साथ आप इस्तेमाल करेंगे दो से तीन चुटकी सर्फ ले लें या आप लिक्विड ले लें, ये जो हैंड वाश के लिए होता है या जो बर्तन वाश के लिए होता है वो लिक्विड बेस्ट रहेगा सर्फ की निस्बत। उसको आपने पानी के अंदर दो से तीन ड्रॉप सिर्फ उसके मिक्स करने हैं और उस डेढ़ लीटर पानी को अच्छी तरह आपने मिक्स करके और उसका आपने स्प्रे करना है। स्प्रे बोतल के अंदर डाल लें या वो जो पानी दे, देने वाली बोतल होती है उसके अंदर डालकर आप इनके ऊपर स्प्रे करेंगे। अगर आपके ये देखें कितने ज़्यादा पौधे यहाँ पे लगे हुए हैं, इनके ऊपर हर तीन चार दिन बाद स्प्रे करते हैं। वही ऑर्गेनिक स्प्रे है, कोई नुकसान नहीं है। इससे ये होता है कि जो कीड़े आने वाले हैं वो नहीं आते और जो लगे हुए हैं इनमें से वो भाग जाते हैं ज़्यादातर और कुछ मर भी जाते हैं उस ऑर्गेनिक स्प्रे से। अटैक से ये क्या हुआ है कि जैसे कीड़ा लगा, कीड़े ने पत्ते खाए हैं तो ये पौधा दूसरे पौधों की निस्बत छोटा रह गया। इस वजह से इसकी बेचारे की ग्रोथ पूरी नहीं हो रही। ये पत्तों से अपनी जो एनर्जी बना रहा था वो कीड़े खा गए हैं और मेन स्टेम्प और मेन रूट्स को वो एनर्जी नहीं मिल रही थी, जिसकी वजह से ये हमारा पौधे छोटे हैं और बाकी देखें कितने हेल्दी हैं। तो यहाँ पे चेरी टमाटो की वैरायटी लगी हुई है ये सारी, और शिमला मिर्च के पौधे कुछ लगे हुए थे। शिमला मिर्च के पौधे यहाँ पे ये देखें, इनके ऊपर यही तो सबसे बड़ा अफेक्ट होता है, ये इनके पत्ते करली होने शुरू हो जाते हैं। ये वायरस का अटैक भी होता है, तेले से भी हो जाता है और फंगस से भी हो जाता है, और धूप ना भी मिले तो उसकी वजह से भी ये ऐसे हो जाता है, पानी की ज़्यादती की वजह से भी। इसको सुबह से शाम तक पूरी धूप चाहिए और इस सीज़न के अंदर जैसे नवंबर का मंथ शुरू हो गया है तो आपको रात के टाइम इन्हें कवर करना चाहिए। कवर करेंगे, ज़्यादा चांसेस हैं कि ये जो पत्ते कर्व और करली वगैरह हो रहे हैं, ये नहीं होंगे और ये मिर्चों के हमारे पौधे बच जाएंगे। मैं एक चीज़ आपको यहाँ पे बताता चलूँ कि आप कोशिश किया करें कि देसी बीज लगाया करें, हाइब्रिड बीजों को छोड़ दें। हाइब्रिड बीजों से नो डाउट हार्वेस्ट बहुत अच्छी मिलती है, ज़्यादा मिकदार में आपको सब्ज़ी खाने को मिल जाती है, लेकिन उसके अंदर न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ही कम होती हैं। जो कि देसी सीड लगाएंगे उसके अंदर जो टमाटो बनेंगे वो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन वैल्यू उनके अंदर होती है। मतलब सीधा और आसान अल्फाज में अगर देसी खाएंगे ना उसमें अच्छी खासी ताकत है, और हाइब्रिड खाएंगे ना तो ये इसका वो हिसाब लगा लेंगे, मम्मी डैडी बच्चे हैं हमारे हाइब्रिड वाले, और इसमें जो न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ही कम है, तो आपको क्या ये टमाटो ताकत देगा? उस बेचारे के अंदर खुद ही नहीं ताकत होती तो आपको क्या देगा। और आपको पता है हाइब्रिड को सबसे ज़्यादा fertilizer और केमिकल लिक्विड fertilizer इस्तेमाल करना पड़ती है, जिसकी वजह से वो ज़्यादा प्रोडक्शन आपको दे पाता है वो वाला टमाटो का पौधा। देसी बीज खरीदें, इनमें से ज़्यादातर देसी बीज यहाँ पे लगे हुए हैं। और एक साइड से मैं आपको इसका रिव्यू दिखाता चलूँ, ये साइड से साइड से यहाँ से ये देखें। आप सब दोस्तों ने वीडियो को ज़रूर शेयर करना है, आप वीडियो को शेयर करें। आपको इसीलिए एक प्यारा सा फूल गुलाब का दिखाता हूँ, दो निकले हुए हैं। ये हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट में के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।